और दोस्तों अभी अभी मोसम समाचारों को लेकर बहुती बड़ी और खतानाग चेतावने निकल कर सामने आ रही है जहां पर बड़ी खबर है कि पिछले 24 घंटों में 90 किलोमेटर परती घंटे के रपतार से तेज तुफान से देखते देखते मोबाईल टावर हुआ धरा सा कई मकानों में पहुचा नुकसान और इसे के साथ अगले बड़ी खबर आ रही है कि लगातार पांच दिन से चल रहे तुफानी हवाओं के कारण दो हजार से जदा किसानों की फसल हुई तबा है उसके अलाबा मोसम भागने अगले तीन से लेकर पांच दिनों के मतन अजर देश भर के 17 राज्यों में भारी बारिस के साथ ही कई जिगों पर खतरनाक तुफान की चेतावनी जारी करी है जहां पर पाकिस्तान की रास्ते एक खतरनाक तुफान भारे देश में दस्ताग देने जारा है जिसका खतरा अगले तीन से लेकर चार दिनों तक लगातार बना रहेगा तुफान में हवाओं की स्पीड लगबग 90 किलोमेटर परती घंटे की रबतार से बताई जारी है उरहा मित्रू वीडियो को लाई करके कॉमेंट बॉक्स में अपने गाउं सहर या फिर राज्य का नाम जरूर बताएं ताकि अगले वीडियो में आपके यहां की कोई भी बड़े खबर या ब्रैकिंग नुजेड लैस होना तो उसे सबसे पहले आप तक लेकर आ सके चलिए मुसम समाचारों की तरफ आगे बढ़ते हैं उससे पहले आपको एक महत्त पुन बात बताना चाहूंगा कि जिंदगी में आप कई ऐसे लोगों से मिले होंगे जो कि बहुती ज्यादा महनत करते हैं तो वहें आपको चैसे लोगों से भी मिले होंगे जो पूरी उम् के लिए हमारी गुरु जी आप तक ले कर आ आए हैं आपके एपने जीवन के बारे में व्यक्ति गद याने के पर्सेलाइजद कुंडली, जिस इसे आप घर बेटे ये पता लगा सकेंगे कि आपके आपके नव गरहे आपके बारे में क्या कहना चाहते हैं, क्या आपकी कुंडले याने की किस्मत में कोई दोस्त तो नहीं, कोई ग्रहा आपके लिए कमजोर तो नहीं और उसको मजबूत करने का उपाय क्या है? आपका भागे उदई कब होगा? जीवन में अच्छे दिन कब आएंगे? नोकरी और व्यापार दोनों में आपको किसमे ज कुंडले के बारे में जानकर सभी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं. अउरहा मित्रू कुंडले बनवाना या गुरुजी को कुंडली दिखाना फ्री नहीं रहता है, इसके लिए 251 रुपे की फीस देनी होती है. ऐसे में आप फालतु फोन करके अपना खुद का और गुर इस्ता फाइनल नहीं हो पाता. व्यापार में आपको लगातार नुक्सान हो रहा है, घर में धन की कमी रहती है. या आपके उपर कर जो चुका है, जिसको आप चुका नहीं पा रहे है. आपको संतान का सुख नहीं मिल पा रहे है. बच्चों का पड़ाय में मन नहीं लगत बच्चे लगातार सरकारी नोक्री या किसी अच्छी नोक्री के तलास कर रहे हैं लेकिन उनको नोक्री नहीं मिल पारी है या लड़का लड़की का विवा होने जारा और विवाह से पहले आप दोनों का कुंडले मिलान करवाना चाहते हैं सबसे पहले सुरवात करते हैं उत्तर प्रदेश से बड़ी खबर है उत्तर प्रदेश में 65 घंटे तक होगी जमा जम बारी से 38 जिलो में आदी तूफान का अलर्ट दिखेगा मानसून का असर आपको बता दे उत्तर प्रदेश के कई जिलो में बारिस और बुंदाबानी से राहत मिली है और इसे बीच मोसम भाग एक नया अपडेट लिकर आया है मोसम विग्यानिकू के अनुसार उत्तर प्रदेश में कल से ही एक बार फिर से मोसम में बदलाव देखने को मिलेगा वेश्ट उत्तर प्रदेश और बुंदेल खंड सहित लगबग 38 जिलो में बारिस के साथ ही आंदी तूफान की संभावना है और लगबग गरज के साथ 50 किलोमेटर परती घंड के रबतार से तेज हवाय चलेगी मोसम केंदर के वरिष्ट विग्यानिकू को नुसार एक नया पस्ची में विक्सोब सक्रिय हुआ और इसके चलते उत्तर परदेश विष्ट के 50 से लेकर 60 किलोमेटर परती घंड के रबतार से हवाय चलेगी और इसे के साथ बारिस अगले 4 से लेकर 5 दिनों तक जारी रहेगी और वहीं मानसून के लिए दुस्तर परदेश वालों को थोड़ा सा इंतिजार करना होगा चली हर्याना की बात करें तो पस्ची में विक्सोब के असर से कुछ जिगों पर होगी बूंदाबांदी अगले 5 से लेकर 7 जून तक रहेगा अंसिक परभाव दुस्तो हर्याना के उत्तर परवतेक सेत्रों में पस्ची में विक्सोब का असर कई जिगों पर बूंदाबांदी के साथ ही देखा जा रहा है अगले तीन दिनों की बात करें तो हर्याना के कई जिलों में पस्चिमी विक्सोब के कारण दुस्तूब बुंदाबंदी बारिस के साथ ही कई जिगों पर तेज और तूफानी हवाई चल सकती है मुसिम भाग ने यहाँ पर भी अलर्ट जारी किया है बात करते हैं मद्य परदेश की आप कोंसे गाउं सहर या फिर राजी में रहते हैं आपने अभी तक भी ने बताया फटा बड़ से वीडियो को निची कमेंट बुक्स में अपने गाम का नाव और सहर का नाम जरूर लिखे ताकि अगले वीडियो में आपके यहां के जो भी खबर होती है तो सबसे पहले हम आप तक लेकरा सकें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संक्या में शेयर जरूर कर दीजे ताकि मित्रू वीडियो बनाने का हमारा मकसद पूरा हो और हम आप तक रोज एसी नई-नई काम की जानकरी के जो वीडियो है ना वो फ्री मिलाते रहें मद्य परदेश से बड़े खबर आ रहे है मूसम उभाग की सक्त चितावनी कभी भी आ सकता है 80 किलूमेटर परते घंटे के रबतार से खतार नाक तूफान आपको बतादे दोस्तों कि जून के महिने में अब तापमान कुछ बढ़ने लगा है और इसके चलते कई जिगों पर 40 दिगरी सेलसेस के आसपास तापमान पहुँच चुका है लेकिन बीते दिन सुबह सही तेज धूप के चलते गर्मी बढ़ गई है और मद्यपरदेश में अगले 3 से लेकर 5 दिनों के मद्य नजर राज्य में 80 किलोमेटर परती घंडे की रबतार से तेज तूफानी हवाएं चल सकती है और कई जिगों पर हलकी बारिस के साथ बूंदा बांदी और कई जिगों पर तूफानी बारिस और गरज के साथ बिजली चमकने की भी संभावना है चलिए बात करते हैं चतिस गड राज्य की तो बड़ी खबर है चत्तीस गड़ के कई स्थानों पर हलकी बारिस के साथ ही आंदी तूफान का अलर्ट मित्रू चत्तीस गड़ में अगले 24 और 48 घंटों के मदे नजर बारिस का इंतिजार रहेगा आपको बदा दे यहाँ पर आकसी बिजली गिरने के साथ हलकी मदेम और कई जिगों पर तूफानी बारिस होने के संबावना है कई राजियों में हलकी फुल के बारिस के साथ ही कई जिगों पर तेज और तूफानी हवाई भी चल सकती है चलिए गुजरात से बहुती बड़े खबर सामने आ रही है चलिए जान लेते हैं गुजरात के मोसम समचार उसके बाद अन्य राजियों के मोसम के तरफ नज़र डालेंगे उससे पहले एक नज़र डाल लेते हैं आज के माइंड क्वीज याने की गिवे वाले सवाल की तरफ तो मित्रू आज का माइंड क्वीज वाला सवाल आप स्क्रिन पर देख पा रहे हैं जी हा मित्रू दूबारा से सुन ली चेगा तो फटापर से लिखना है क्युसंस का सही जवाब इस उड़ो के नीचे कमेंड बुक्स में और हाँ सही जवाब देने वाले किसे एक खास कमेंट्स को सलेट किया जाएगा हमारी नूज टीम के दौरा और मित्रू उसे दिया जाएगा एक बंपर और सर्प्राइज गिप्ट आपको वीड़ो के नीचे कमेंट्स करके वीड़ो को शेयर करना है चले बात करते हैं गुजरात के मोसम समाचार तो गुजरात में चक्रवाती तूफान को लेकर हुआ अलर्ट बारिस के साथ चलेगी तेज हवाई आपको बता दे गुजरात के कई जिलों में मोसम बिगड़ने वाला है राज में वाईपर जो चक्रवाती तूफान आने वाला और इसके कारण कई जिलों में तेज हवाओं के साथ ही बारिस होने का अलट जारी हुआ है मुसिम उभा के अनुसार अरब सागर में एक नेमने दबाव का क्सेत्र बन रहा है और इसके चलते ये अगले दो दिनों में चक्रवात में बिदल जाएगा और इस चक्रवाती तूफान का असर गुजरात के लवा महाराष्ट के भी कई जिलों में देखा जाएगा मुसिम उभा का कहना है कि 6 से लेकर 9 जून तक चक्रवात बाई पर जोई के चलते तेज आंदी के साथ बारिस होगी और गुजरात में हवाओं की रबतार 50 किलोमेटर परती गंटे की रबतार से भी जादा हो सकती है गुजरात के बनास काटा साबर काथा अरावली जिलों में तेज हवाओं के साथ बारिस है और इसे के साथ पाटन, मोडासा, महसाना सहीत, अन्यक सित्रू में भी बारिस का लट जारी हुआ है ऐसे में सावधाने बनाए रखे सतर्क रही है चलिए राजसान से बड़े खबर आ रही है आंदी तुफान ले पिछले 24 गंटों में 5 लोगों की जान अगले 3 दिन तक इसा ही रहेगा खतरनाग मोसम जिहां मित्रू आपको बता दे राजसान से बहुती बड़ी चेतावने निकल कर सामनी आ रही है जहां पर कई जिलों में पिछले 7 दिन से लगातार तेज अंदर और बारिस हो रही है और आंदी तुफान से परदेश के कई जिलों में लगबग 30 से जादा लोगों की मरने की खबर आ रही है तो कई लोग गायल बताय जा रहे है ताजा खबर है दुस्तू राजस्तान में अजमेर जिले के विजयनेगर थानाक सित्र गाम खूटिया के अंतरगत जहां पर तेज अंदर से एक निर्मान धेन मकान के चट के उपर बनी दिवार भर बराकर टह गई दिवार के मलबे में दबने से एं मकान में सोरे एक महिला और उनके दोनों बेटों की मोके परी मोतों की बहुती बड़ी दुखत गटना है और पिछले 3-4 दिनों से ओरे आंदी तुफान के मदे नजर राजस्तान में कई हज़ार हेक्टर फसलों को नुकसान पहुचा हो और साथ ही सबसे ज़्यादा नुकसान आम की फसल को हुआ है चले जान लेते हैं मित्रों पूरे भाराय देश का अगले 5 दिनों के दुरान कैसा क्या रहेगा मोसम का हाल उससे पहले आपको बतादे कि राजस्तान के जेसल मेर से बड़े ख़बर आ रही है तुफान से मची तबाही देर राज चले तेज तुफान ने 90 फिट उचे टावर को किया धरासाही और राजस्तान में अगले 3 से लेकर 5 दिनों के मदे नजर भी जेसल मेर बाड मेर और जोदपूर सहीत कई जिलों में तेज आंदी तूफान के साथ ही खतानाग बारिस के संबावना जदाई है चलिए जान लेते हैं अगले 5 दिनों के मदे नजर कैसा रहेगा मोसम का हाल आपको बतादे देश की राजदानी दिल्ली उत्तरपरदेश सहीत विबिन राजियों में बारिस का दूर जारी है समिलनादूर आंदे परदेश में भी बारिस के संबावना बनी रहेगी साथ ही अगले 5 दिनों के मदे नजर विदर्भ मराठ वाड़ा में तापमांज जो 40 से लेकर 42 दिगरी सेलसियस के आसपास रह सकता है जबकि पश्ची में हिमाले क्षेतर, राजस्तान, पंजाब, हर्याना, चंडिगर और दिली में 4 से लेकर 8 दिगरी सेलसियस के गिरावट रहेगी और यहां पर आंदी तुफान के साथ ही 30 हवाईं चल सकती है बाकी बिहार और जारखन में भी दूस्तू मांसून की जुगती विद्या वो बिगडेगी फिलाल मोसम भागे विग्यन को ने बताये कि समुदर के आसपास मच्छोरों को दूर रहने के सलादी है समुदर का क्षेतर में नाव लेकर नहीं जाए तो चलिए इसे के साथ मुसम समाचारों की सबडेट बुलेटिन को फिलाल के लिए यहीं पर देती है विराम फिर से होंगे हाजिर एक और नई और काम की जानकारी के साथ तब तक के लिए जै हिंज जै भारत वंदे मातरम